अगर हम आपसे कहें कि समुद्रों की गहराईयों में मिलने वाले मूति को आप घर बैठे ही उगा सकते हैं तो आप थोड़ा चौक जाएंगे लेकिन सोहागपुर के बमोरिया दमपती ने कुछ ऐसा ही कर दिखाया है जिन्होंने गाउं में ही मूतियों की खेती की कैसे आई अभी मिल सकती है इस तालाब में हर एक सीपी में एक मोति है जिसे अपने हाथों से सजाया है सुहापुर की इंजीनियर अमित बमोरिया और उनकी पतनी सुलक्षणा ने जो हर सीपी में अपने हाथों से सजाते हैं मोति का बीच जो करीब 15 साल तक इस सीप में रहने के बाद अपनी चमक भिखेता है